नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटुब चैनलन गुरुजी ग्यान पर दोस्तों आज एको टोपिक के साथ मैं आपके सामने पस्तित हुआ हूँ और यह टोपिक हर वेक्ति के जीवन में महतु रखता है यह टोपिक है उभोगता शन्यक्षन अधिनियम 2019 यान एक उभोगता है तो हमें एक उभोगता के रूप में अपने अधिकारों से परिचित रहना चाहिए यह अधिनियम एक उभोगता के रूप में हमें कुछ अधिकार प्रदान करता है तो दोस्तों आज हम बात करेंगे उभोगता शन्यक्षन अधिनियम 2019 पर आये जानते हैं तो दोस्तो उभोकता शन्नक्षन अधिनियम 2019-20 जुलाई 2020 से लागू हो गया है यह उभोकता को मजबूत बनाएगा और इसके निये इसमें विभिन पराओधान किये गए हैं जो भोकता की अधिकारों की रक्षा करेंगे और उनके अधिकारों को आगे बढ़ाने में मदद क करेंगे दोस्तो जान लेते हैं इसके कुछ परमुख बिंदु तो दोस्तो नया अधिनियम पुराने अधिनियम यानि पुराना अधिनियम हमारा बना था उभोकता शन्नक्षन अधिनियम 1986 यह उसकी तुलना में अधिक त्यूरुता से काम करेगा साथी साथ पहले कि उभो इसका दूसरा परमुख बिंदु यह है कि दोस्तो पुराने अधिनियम में तिरी इस्तरिये उभोकता विवाद निवारन तंत्र यहनि राश्टी इस्तर पर उभोकता विवाद निवारन आयोग और जिला इस्तर पर उभोकता विवाद निवारन आयोग की विवस्ता मोज दूस्तो नए अधिनियम में केंद्री उभोक्ता शन्नक्षन प्राधीकरण के गठन का प्रस्ताव रखा गया है जिसे इंग्लिश में कहेंगे सेंट्रल कंज्यूमर प्रोटेक्शन अथोरिटी यानि CCPA इस विध्यक के अनुसार CCPA को कुछ अधिकार दिये गए हैं जो इस प्रकार है यानि यह उभोक्ता दिकारों के उलंगन और संसार द्वारा दी गई शिकायोतों की जाच करेगा साथी साथ आसुरक्षित वस्तुओं और सेवाओं को वापिस लेगा एवं उनके निर भ्रामक विध्यापन ओपर रोक लगाना भी इसका एक उदेश्य है आज के समय में भ्रामक विध्यापन भोतदिक फैलाये जा रहे हैं जिससे रजक्ता का महल बहुत जल्दी उपलब्द हो जाता है दूसरा यह है कि दोस्तों जो भ्रामक विध्यापन फैलाते हैं उनके निर्माता ओपर यह जुर्माने की विवस्था भी करेगा सातिसा सजा का प्रावधान भी करेगा दोस्तों इस नए अधीनियम में इकोमर्स और उससे संबंधित वेपार वेवार पर भी नियम बनाए गए हैं दोस्तों आज हम सभी अपने जीवन में किसी ने किसी रूप म हैं यह कोमर्स यानि इव इलेक्ट्रोनिक वेपार से जुड़े हुए हैं हमें जबी भी किसी चीज की अवशक्ता होती है या तो हम एमजोन से चीज को खरीद लेते हैं या फिर फिलिपकार से दोस्तों जब हम इन चीजों को इन सब वेबसाइट से खरीदते हैं तो हमें क उब्भोताों का तो पहनन कर दे़्य हुग है उनकोषन क्या जाता है तो दोस्तों हमें जानना है कि वे कुंसे धिकार हैं जो हमें e-commerce यानि इकोमर्स नियम 2020 को अधीनियम के तहट सुनुच्चित करेगी जिसके परावधान निमी लिखिते हैं इसमें पहला परावधाने दोस्तों परतेक e-commerce विकाई को अपने मूल देश समित रिटर्न, रिफंड, एक्चेंज, वरंटी और गारंटी, डिलिवरी, शिप्मेंट, भुकतान की तरीके, शिकायत निवरंड तंत्र, भुकतान के तरीके, भुकतान के तरीकों की शुरक्षा शुल्क वाफसी संबंधित आदि सभी विकलकों विवारे में सरकार को सूचना देनी होगी दोस्तों यह हम यह कह सकते हैं कि यह जिस भी परकार से ओल्लाइन विपार किया जाता है या ओल्लाइन खरीदारी की जाती है उसमें सभी जितनी भी चीज़े सामिल होती हैं उसे संबंधित जानकारी एक e-commerce कंपनी को सरकार को सुनिचित कराना उपलब आनिवार रहा है अने था वह हमारे देश में विपार नहीं कर सकते हैं दूसरा परावधान यह है दोस्तों यह सभी सूचना है वो भोगताओ को उनके प्लाटपॉम पर खरीदारी करने से पहले मौया कराए जानी चाहिए ताकि वह एक उचित निर्णे ले सकें उधारण की दोस्तों जब अब हम किसी वेबसाइट पर जाकर कोई समान परचेस करते हैं तो उसके बारे में हमें डिलिवरी शिप्मेंट उससे संबंदित गारंटी इत्यादी सभी जानकरियों के बारे में हमें जानकरियां दी जाती हैं तीसरा यह है दोस्तों यह कोमर्स प्लाटफॉर्म को 48 घंट के भीतर उब्भोक्ता की शिकायदों की सूचना देनी होगी और शिकायत प्राप्ति की तारिक के एक महीने के अंदर अंदर उसका समाधान करना होगा यह बहुत महत्तिपुन पॉइंट है दोस्तों कि यदि उब्भोक्ता को इन e-commerce company से कोई परिशानी होती है कोई समस्या होती है तो उसे हल करना इनका एक धैत्तव है चोर्थ दोस्तों ये प्राप्ताने कि नया अधिनियम उत्पाददव के अव्धारणों को प्रस्तूत करता है और मुआजदे की किसी भी दावे के लिए उत्पाद निरमाता उत्पाद सेवा परदाता और उत्पाद विग्र है वी से आलग है हमसे ज्यादा रेत वसूले जा रहे हैं तो दोस्तों इसके निये इस अधिन्यम के माले criminal से प्रवधान किया गया है कि उस्से संबंदित तो जो निर्माता होगा यह जो सेव पर्दाता होगा जो विख्रेता होगा उन को इसके निये जुर्माना देना होगा और उभोक्ता को उसका भोक्तान करना होगा याई उभोक्ता है दिगारों पूरी तरीके से शुरक्षा करने का इसमें प्रावधान किया गया है तो दोस्तो यह थी आज की वीडियो जो उभोक्ता सन्नेक्षन आदिनियम 2019 को पूरी तरीके से परिभाशित करती है और इससे सम्मदित मैंने सभी महत्वण पहलू आपको बता दिये हैं अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है हो तो दोस्तो गुरुजी ग्यान चैलिन को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और अपना प्यार यूँ ही बनाया रखें धन्यवाल